हलो फ्रेंड्स, वेलकम इन्द टैग, टैग अटो गयान में आपका स्वागत है और दोस्तो मैंने लास्ट वीडियो में जिकर किया था एक साउंट रिकॉर्डर का एक वोइस रिकॉर्डर का जो है जूम का H1N तो मैं आज आ गया हूँ आपके पास जूम H1N लेके और इसका मैं आपको की फंक्शन के बारे में बताऊंगा जैसे कि लास्ट टाइम मैंने जिकर किया था कि इस पे जितने भी कीज हैं उनके मैं फीचर्डर उनके फंक्शन आपके साथ डिसकस करूंगा और इसके साथ साथ मैं कुछ voice recording test भी आपके साथ share करूंगा तो right now this recording जो sound आपके पास आ रही है ये एक room है जो की काफी हद तक खाली है तो थोड़ी सी आपको यहाँ पे surround sound शायद सुन रही होगी तो this sound is now being recorded on directly on phone phone है MI का note 5 pro तो यह directly यह जो sound यह जो voice आपको आ रही है यह direct microphone पे है जो की phone का अपना microphone है तो मैं कुछ sound test इस zoom h1n के साथ भी दिखाऊंगा indoor भी दिखाऊंगा आपको सुनाऊंगा outdoor भी सुनाऊंगा with windscreen सुनाऊंगा और without windscreen तो जल्दी से हम पहले इसके जो key functions है उसके बारे में discuss कर लें जी friends तो सबसे पहले मैं left side से शुरू करता हूँ तो यहाँ पे हमारे पास जो button है यहाँ पे volume के button है right side हमारे पास यहाँ पे जो buttons है setting का है यह power on का button है यहाँ पे हमारे पास device on अगर इसको नीचे करूँ और hold करके रखूँ तो यह हमारा device on हो जाता है ठीक है जी तो यह device हमारा on हो चुका है तो यहाँ पे जो हमारे buttons हैं जो keys हैं उनके features क्या क्या है यहाँ पे आप देख पा रहे हो एक audio है low cut है limiter है और auto level का button है तो यहाँ पे जो हमारे पास audio का button है यहाँ जो audio है वो हमें क्या क्या help करता है अगर हम audio क्लिक करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे mp3 192 kbps का option दे रहा है अगर हम इसको double click करें तो यह option 256 आ जाएगा उसके बाद अगर फिर double click करें तो यहाँ से यह अपने voice recording patterns change करता रहेगा ठीक है जी तो यहाँ से आप voice recording patterns change कर सकते हैं format change कर सकते हैं उसकी capacity change कर सकते हैं basically यह device आपको WAV जिसे हम VAW format भी कह देते हैं यह mp3 format दोनों ही format record करने में capable है पूरी तरह से उसके बाद next जो हमारे बास की आती है वो है low cut इस key का यहाँ पे feature जो function है वो यह है कि अगर कोई sudden जैसे की pop-up sound आ जाती है या air की आवाज आ जाती है अगर आप low cut on कर देते हो यहाँ से feature तो यह आपको मैं दिखाता हूँ एक बार press करोगे यह off आ रहा है अगर आप double time इसको press करोगे तो यहाँ पे आपको frequency दे रहा है कितने hertz की frequency है 80 है 120 है 160 है मतलब यह किस level के pop-up को filter कर सकता है वो आप low cut से adjust कर सकते हैं उसके बाद हमारे पास limiter का option आ रहा है limiter का button है limiter बटन आपको जैसे की कोई भी sudden voice आ जाती है अगर आप यहां से limiter on कर दें तो वो आप बंद कर सकते हैं last पर आ जाता है हमारे पास auto level auto level जैसे की हम कुछ गा रहे हैं या आप कुछ कोई lecture record कर रहे हैं तो वहाँ पे भी टेज आवाज ना आए जिससे speaker वगएर आप एकदम फट जाते हैं या एकदम से irritating sound होती है वैस है यहां पे उसका कोई काम नहीं रहता लेकिन अगर आप auto level off रखते हो तो आपको यहां पे manual की adjust करनी पड़ेगी जो की जिसकी ranking zero से लेके 10 तक है मैं usually auto level को बंद रखता हूं और six के आसपास six या seven के आसपास इसको use करता हूं ठीक है friends तो बाकी buttons मैंने clearly आपको last video में भी ब इसको मैं compare करूँगा zoom के h1n के साथ तो फिलहाल जो आपको मेरी voice सुन रही है वो आ रही है directly मेरे phone से मेरे cell phone से तो आप इसको compare कर सकते हो with zoom h1n के साथ तो यह मैं sound अभी shift कर रहा हूं from phone to my device तो यह sound अब जो आपको सुनाई दे रही है यह directly आ रही है zoom h1n से और जो मैं recording format यहाँ पे फिलहाल use कर रहा हूं वो है mp3 192 kbps और यहाँ पे auto level भी बंद है यहाँ पे limiter भी बंद है और यहाँ पे जो हमारा third feature है low cut वो भी off की situation पे है यहाँ पे कोई भी मैंने feature on नहीं कि किया हुआ यह directly आप जो voice सुन रहे हो वो आ रही है zoom h1n से तो आप compare कर सकते हो जी friends तो अब इस time मैं वही device पे मैंने एक windscreen लगा दिया है जिसे हम pop-up filter भी कहा देते हैं एक manual pop-up filter है एक windscreen है जो कि मैं use कर रहा हूं अभी अपनी device पे तो आप इस voice को भी compare कर सकते हो without windscreen और with windscreen और phone के device के साथ तो आप जो phone के साथ जो voice आ रही है उसको उसके साथ तो आप already compare कर चुके हो तो मेरे ख्याल से यहां पे काफी ज़्यादा difference है voice का hello friends तो यह आप देख रहे हो जैसे कि मैं outdoor में हूँ तो यहां पे कुछ sound कुछ songs वगरा पीछे चल रहे हैं तो यहां पे मैंने एक windscreen यहां पे use कर रहा हूं तो आप देख सकते हो कि यहां पे क्यासा sound आपको मिल रहा है so this is the mic testing of zoom h1n with wind guard और यह मैं इसको इसके इलावा इसके बग्यार भी आपको थोड़ी सी sound इसकी चक करवाता हूं तो you can feel some difference जी तो यह है अब without windscreen तो आप देख सकते हो कि कैसी sound है so this is the mic testing for zoom h1n without windscreen जी friends तो I hope कि आपको काफी ज़ादा आज comparison देखने को मिला आपको zoom h1n की sound जो voice recording है उसके बारे में पता चला उसकी quality के बारे में पता चला उसके कुछ features के बारे में पता चला और comparison भी यहां पे रहा तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया अगर gadget पसंद आया तो आप purchase कर सकते हो online किसी भी website से जहां पे आपको best price available है तो आज का वीडियो पसंद आया तो इसको like कीजिये share कीजिये channel को कर रीजिये subscribe और bell button दबाना बिल्कूल न भूलिए तो मिलते हैं next video में thank you